तो सबसे बड़ी ज्यांकारी आपको तरह देखे एक तरफ जो है वो दोनों आरोपी जो दिली स्थ में हैं उनको लेकर ज्यापूर पहुचा जाएक आपसे थोड़ी देर बाद लेकिन नितिन फॉजी को लेकर ज्यापूर पहुच चुकी है पुलिस और इसी भीश हमारे सही को ज्यापूर पूलिस लेकर आगई है सोडाला थाने के अंदर अभी कुछ देर में उनको मेडिकल के लिए जाए जाए जाता तब तक पूस्ताच नहीं होती पहले मेडिकल होगा फिर उसके बाद में इनको पेश करना होगा मैजिस्ट्रेट के सामने रिमांड लेना होगा उसके बाद में पूस्ताच होगी तो अब पूलिस ने परिक्रिया सुरू कर दिये नितिन फोजी आ गया रामवीर भी यहां पर यहीं रखा गया यह निकिरामवीर और नितिन फोजी दोनों को यह सोडाला थाने के अंदर रखा गया दोनों का मेडिकल होगा और इस बीच म उनको बहार लाए जा सकता इसको और यहां से मेडिकल के लिए ले जाया जाएगा तैयारी पूली हो चुकिए आप देखे कि इस वक्त पुलीस की पूरी तैयारी है और इससे जो नितिन फोजी से दिल्ली पूलीस ने पूस्ताच की गया दूसरा जो जो दूसरा सक्स है उस नितितन की BE यहां लाया जाएगा बागी को उसके बाद में तीनों को मजिस्टेट के सामने पेश किया जायेगा फिर इसके बाद में रिवन किया जाएगा बावाणी मैं लोट रही हूँ आपके पास क्योंकि ये दोनों ही जगाई बहुत मेधपूर हो जाती है एक तरफ जैपूर और दूसरी तरफ दिल्ली क्योंकि दिल्ली से ही दोनों आरोपियों को लेकर जो है पुलिस पौची की जैपूर और राजिस्थान पुलिस को सौपा जाएगा मेरे सेवगे आनंद तेवारी जो है, वो लगातार उस गाड़ी को फॉलो कर रहे हैं, आनंद क्या जानकारी? दूसरी गाड़ी ये Crime Range की दिल्ली पुलिस की और इसके बाद ये तीसरी गाड़ी के काफिले की हुआ है और यहां से करीवां चार गंटे का वक्त लगेगा जब जैपुर बॉर्डर पर जहां पर राजिस्तान पुलिस पहुची हुई है वो इन दोनों जो जो सूटर और जो उदा में एसोसियेट दे इनको जो है वो सुपुर्ट जो क्राइम रांच है वो जैपुर पुल बिल्कुल मैं लौट रहें आनंद आपके पास देखे तस्वीर हम अपने दर्शकों को लगातार दिखा रहें ये वो काफिला है जो जा रहा है उन शूटर्स को लेकर जैपुर की तरफ क्योंकि यही वो काफिला है जिसमें वो दोनों शूटर्स मौजूद है अब आप यह समझें कि अब जब यह काफिला पहुचेगा राजिस्तान तो राजिस्तान पुलिस को सौप दिया जाएगा इन दो अपनी खबर लगातार अपने दर्शकों को बता रहे हैं कि आखिर देखिए किस तरीके से इस हत्याकार्ट से जुड़े हुआ हर एक बड़ा अपडेट जो है सबसे पहले न्यूस है जिनेजिया आप तक पहुचा रहा है लेकिन इसी बीच बड़ी खबर आपको बता दे सु उसे कब से मिलिया गया है ताकि ये पता लगाया जा सके कि आखिर ये लोग जो है वो कब यहाँ पर इस होटल में पहुचे थे कितने घंटे के लिए रहे और कितनी एक्विरेसी जो है वो बात में है क्योंकि होटल का मालिक जो है वो साफतार पर कह रहे है कि आदे गंटे पहले आये थे लेकिन अब ऐसे में आखिर क्या तालमेल बैठता है या नहीं बैठता है लेकिन ये तस्वीर आपको दिखा रहे है होटेल के लॉबी की ये तस्वीर जिस वक्त जो है दोनों होटेल में पहुचे थे और अब रूट मैप भी सामने आ चुका है पांच दिसंबर को सुकदेव सिंगोगा मेडी की हत्या के बाद से ही दोनों शूटर फराड चल रहे थे और वो पुलिस को चक्मा देने के लिए लगातार अपनी लोकेशन भी बदलते जा रहे थे अब आपको ग्राफिक्स के जरी अब तक की जो जानकारी सामने आई है वो समझाने की कोशिश करते हैं उसके जरी सबसे पहले आपको बता दे जैपुर में सबसे पहले ये मर्डर किया जाता है जहां पर उसके बाद आप देखे फिर राजस्थान के ही कुचामन में वो बस से यहां पर पहुँच जाते हैं उसके बाद क्या होता है कुचामन से वो डीडवाना पहुच जाते हैं डीडवाना करेक्शन भी यहां पर सामने आया है और डीडवाना में कार किराय पर बकाइदा उनकी तरफ से ली जाती है और उसके बाद डीडवाना से वो सुजानगर की तरफ पहुंच जाते हैं हाला कि आपको ये भी बता दे कि अलग अलग राजियों की पुलिस लगातार उनकी तलाश कर रही थी दिल्ली की तरफ जाने वाली उसके बाद वो सुजांगर से जो बस है वो पकड़ लेते हैं और उसके बाद आप देखे रिवाडी में उनकी ल गिरफतारी उसके बाद हो जाती है लेकिन ये पूरा रूट मैप हम आपको दिखा रहे हैं यानि कि जब हत्या की गई मुडर किया गया उसके बाद कब कहां पर जाना है कब वहां से निकलना है और उसके बाद की लोकेशन क्या होगी ये भी तेहे कि चंडिगर में जहां ग गेस्ट हाउस था वहां से आरोपियों की गिरफतारी हो गई है लेकिन ये रूट मैप जो है वो हम आपको पूरा दिखा रहे हैं जैपूर से जिसकी शुरुआत होती है 5 दिसंबर का वो दिन जब घर में खुसकर सुकदेव सिंगोगा मेड़ी की हत्या कर दी जाती है पु देखाई दे रहा है और क्या जानकारी आपके पास तस्वीरे दिखाई है देखिए लगातार जो क्राइम रांज की टीम है वो लगातार जो है वो हमारे काफिले के साथ हैं अभी हम यहां रेड लाइट पर रुके हुए और देखिए अब सबसे बड़ी चुनोती है राज पुलिस के पास होंगे और उन्हें कोड में पेश करके उनकी फर्दा रिमांड मांगी जाएगी और उसके बाद किस तरह से लौरन विस्नोई गेंग गोल्टी बरार रोहीद गोदारा इन तमाम लोगों ने किस तरह से इस शाजिस को अंजाम दिया किस तरह से हत्यार आए क और अब जो कर्णी सेना के जो अध्यक से जिनकी हत्या के बाद पूरी से राजिस्तान में रोश था जाहिर तोरबर परिवार के लिए एक थोड़ी राहत की बात है कि जो सूटर से उन्हें पकड़ लिया गया है और अब देखना होगा है कि आगे किस तरह की करवाई राज पूरे मामले में करेगी क्या और कोई एसोसियेट्स भी इनके जिनकी भी गरपतारी जल्द होगी